Narcotic Drug and Psychotropic Substance Act 1985 में ये Act दोस्तो आया था जिसमें कि कुछ बाते बताई गए कि कब किसी भी ऐसे व्यक्ति को बेल नहीं दी जानी चाहिए जो Commercial Quantity में Involve NDPS जो Act है ये खुद इसका Section 37 ये बात बोलता है कि बेल नहीं दी जानी चाहिए किसी को अगर Commercial Quantity में आपने पकड़ा है दोस्तो NDPS जैसे Cases में कई बार हमने बहुत सारी वीडियो बनाई है अलग-अलग Sections पर भी वीडियो बनाई है Supreme Court के Judgment साते हैं या बेल पर क्या कहा Supreme Court ने इस पर भी बहुत सारी वीडियो आपको हमारे इसी चैनल पर देखने को मिल जाएगी सारी वीडियो देखेंगे मेरा मानना है कोई किसी तरह का सवाल आपकी दिल में बचेगा ही नहीं NDPS केस को लेकर NDPS में अगर हम बात करें तो बेल के अगर हम बात करें बेल के प्रॉविजन्स में क्या बोलता है देश का कानून Narcotic Drug and Psychotropic Substance Act 1985 में ये Act दोस्तों आया था जिसमें कि कुछ बातें बताई गए कि कब किसी भी ऐसे व्यक्ति को बेल नहीं दी जानी चाहिए जो Commercial Quantity में Involve हो मतलब Commercial Quantity कर किसी के पास से बरामद हो गई तो उसे बेल नहीं दी जानी चाहिए सिर्फ Section 37 जो NDPS Act का है सिर्फ यहीं नहीं कहता इसके उपर Judgment भी है Supreme Court के कि जब एक बार बेल दे दी गई Sessions Court के दुआरा मतलब जो Trial Court होता है Special Court होता है NDPS का जब वहां से बेल दे दी गई तो High Court में बेल Cancellation लगाया गया Section 37 को देखते हुए और साथ में Supreme Court के Judgment को देखते हुए और जब High Court ने बेल दे दी तो उसको Supreme Court में चैलेंज किया गया और बेल को Cancel करवाया गया आज मैं अपनी इस वीडियो के माध्यम से आपको बताऊँगा तीन ऐसी बात है कि क्यों NDPS के के केसिस में जब Commercial Quantity आती है तो बेल आपको नहीं मिल पाती है ज़्यादा को जानने के लिए दोस्तों बने रही है मरे इस वीडियो के साथ नमस्का दोस्तों फिर एक बाद स्वागत करता हूँ आप सभी का अपने इस YouTube चैनल पर जिसका नाम है Fight for True, मिरा नाम है विरिंदबर दोस्तों NDPS को समझने से पहले आपको ये समझना चाहिए कि NDPS है क्या? NDPS मतलब की कोई भी मादक पदार्त या फिर कहें नशीले पदार्तों का जो भी कोई निर्यात करता है, आयात करता है, अपनी कस्टडी में रखता है या उसके पास से ऐसी बरामत की होती है जो की किसी भी तरह से नशीले पदार्थ है जो की बैन किये हुए है अपने देश में नार्कोटिक ड्रग एंड साइकोट्रोपिक सबस्टेंस एक्ट 1985 यही बोलता है दोस्तों बैल लेना आसान नहीं लोगों की बैल होती नहीं और जैसा मैं हमेशा अपनी वीडियो के माध्यम से आप सभी को बोलता हूँ कि आपके पास कोई भी ऐसा केस आता है तो आपको बात पता होनी चाहिए कि यह NDPS केस में कमर्शल क्वांटिटी में जल्दी से बैल नहीं मिलती है आपको अपने ट्राइल पर ध्यान देना चाहिए अगर ट्राइल में आप अपने गवाहों को तोड़ पाते हैं तो आपकी बैल निश्चित हो जाएगी और आपके इससे बरी भी हो जाओगी वरना आपको सजा भी होगी और आपकी बैल भी नहीं होगी क्योंकि इसमें जो कन्लिक्शन रेट है मतलब जो सजा दी जाती है लोगों को ये बहुत ज्यादा हाई है मतलब मैक्सिमम लोगों को सजा हो जाती है बहुत कम ही लोग हैं जो की बरी हो पाते हैं उन से हैं तीन कारण जिसकी वज़र से बेल नहीं होती उसके बारे में चर्चा करते हैं सबसे पहली बात दोस्तों खुद NDPS जो act है NDPS जो act है ये खुद इसका section 37 ये बात बोलता है कि बेल नहीं दी जानी चाहिए किसी को अगर commercial quantity में आपने पकड़ा है पहली बात तो दोस्तों आपको ये पता होनी चाहिए इसमें तीन quantities में बात की जाती है पहला होता है small quantity, दूसरा होता है intermediate quantity और तीसरा होता है commercial quantity commercial quantity में कोई अगरा rest हुआ तो माल लीजिए बेल नहीं होगी पूरा trial खतम करके ही बाहर आएगा बेल हाला कि आपको लगानी चाहिए ऐसा नहीं कि बेल आप बिलकुल ना लगा है बेल लगानी चाहिए बेल आपकी बिलकुल हो सकती है बटमा grounds बनाने पड़ते है section 37 क्या बोलता है मैं English ने पढ़के पहले आपको बताता हूँ वो easily आपको समझाएगा नहीं समझाएगा तो हिंदी में ही बताएंगे section 37 states that bail should not be granted to an accused unless the accused is able to satisfy मतलब की जब तक bail नहीं दी जानी चाहिए किसी भी accused को जब तक की वो satisfy ना कर दे दो बातों के लिए दो conditions हैं court को satisfy करना पड़ेगा क्या reasonable ground for believing that the accused is not guilty सबसे पहली बात तो आपको ये proof करनी पड़ेगी और court को विश्वाज दिलाना पड़ेगा कि जो व्यक्ति जिसको arrest किया गया है वो non guilty है मतलब कि उसने अपराद किया ही नहीं जो बहुत ही ज़्यादा मुश्किल बात बन जाती है किसी भी वकिल साहब के लिए जब court में खड़ेओ के जिरह करते हैं वक्त लगता है और अखसर मैंने देखा है commercial quantity में ही क्यों न कोई व्यक्ति पकड़ा गया हो family वाले बहुत जल्दबाजी करते हैं बेल लगाओ बेल लगाओ बेल लगाओ बार बार बेल लगाते हैं Supreme Court तक जाते हैं dismiss कराके बेल वापस आजाते हैं और कुछ उने मिलता नहीं तो पहली बात तो यह है कि आपको अपने court को satisfy करना पड़ेगा कि आप non guilty हो आपने अपराद नहीं किया है देखो दूसरी बात यह बोलता है कि कोई भी व्यक्ति ऐसा कि जो अब द्वारा future में ऐसा अपराद नहीं करेगा जो की uncertain है इस पर आप predict नहीं कर सकते बमशेवानी नहीं कर सकते किसी की कि वो future में अपराद नहीं करेगा तो दूसरी बात तो आप fulfill करो ना करो बात अलग है पर पहली बात ही इतनी ज़्यादा serious बन जाती है कि किस तरह से आप court में ये proof करेंगे कि आपने अपराद नहीं किया अब आप अलग-अलग ground बना कर bail लेने चले जाते हो और bail आपको नहीं मिलती है सबसे पहले trial पर ध्यान दो वरना आपकी bail नहीं होगी आप case लड़ते रहोगे और end में सजा हो जाएगी मैं आपको बार-बार समझाता हूँ बस पैसा खर्च करते रहोगे मैं आपको कुछ example से समझाता हूँ दोस्तों अगर पैसे से ही आप court को खरीज सकते या पैसे से ही case को खतम कर सकते या bail ले सकते तो इतने बड़े-बड़े नाम जो की jail में है सजा हो गई जैसे बापू आशा राम है या फिर हम राम रहीम की बात कर ले या फिर हम बात कर ले निरव मोदी की जो देश छोड़कर भाग गया और भी ऐसे कई लो जो देश छोड़कर भाग गये तो मतलब पैसा देकर आप बेल नहीं ले सकते, पैसा देकर आप केस खतम नहीं कर सकते, पर हाँ, पुलिस की इन्वेस्टिगेशन को बायस जरूर करा सकते हो, छेड़ चार्ड करा सकते हो, वह बात अलग है, बट कोर्ट में जैसे ही आओगे, वहाँ पर चीजे बड़ी क्लि वीडियो को पूरा देखें, और भी हमारी बहुत सारी NDPS पर वीडियो हैं, उन्हें भी देखोगे, तो NDPS के बारे में बहुत डिटेल में चर्चा की है, आप जान पाओगे, हम अपने सभी practical experience को आपके साथ साजा करते हैं, क्या कुछ होता है कोट में, कोई भी किसी बी तर परसेंट स्टेट आपकी बेल को अपोस करने के लिए, मतलब बेल को फिर से कैंसल कराने के लिए हाई कोट जाएगा, और हाई कोट से आप बेल ले लोगे तो सुप्रीम कोट जाएगा, मतलब NDPS वालों के लिए ये डगर बिरकुल भी आसान नहीं है, बेल डिस्मिस होनी ही अगर डिस्मिस नहीं भी हुई अच्छे ग्राउंड्स हुए तो आपको बेल परमानेट मिलेगी और आप कैसे बरी भी हो जाओगे, सुप्रीम कोट का मैं आपको जज्जमेंट देता हूं दोस्तो, जो बेल डिस्मिस कराने के लिए खुद CBI गए थी सुप्रीम कोट में क बेल डिस्मिस की जाए, हाई कोट ने बेल दी दी, जो कि CBI वर्सिज खलीलुदीन 2023 का जज्जमेंट है, इसको आप पढ़ना दोस्तो, बेल आपको मिली भी गई तो भी आगे जाके डिस्मिस हुजएगी, अगर आपने कोट को पूरी तरह से सेटिस्फाइ नहीं किया, कि आप बिलकुल इस केस के अंदर आप निर्दोश हो, आपको जूटी तरह से फसाया गया है, या फिर कोई कानून तूटा हो, जैसे कि Section 50 का सही से Compliance ना किया गया हो, और भी कई चराइत यह होती है, या विस सेंप्लिंग में गडबड हुई हो, तो भी आप उस केस से पूरी Cancellation के लिए हमसे बात करते हैं कि सर मेरी bail cancellation High Court Supreme Court में लग चुकी है, उस पर argument करवाना है, तो अकसर देखा जाता है, bail आप ले भी लोगे, तो भी High Court Supreme Court में State चला जाएगा, bail cancel कराने के लिए, और जो मैंने आपको judgment अभी दिया है, judgment को आप पढ़ोगे, समझ जाओगे, फिर क्या तीसरा कारण है दोस्तो, सबसे बड़ी बात दोस्तो होती है सजा की, सजा में क्या बोलते हैं, पहली बात तो तीनो ही मामले जो है ये non-belabel हैं, चाहे तो small quantity हो, चाहे intermediate quantity हो, फिट चाहे commercial quantity हो, तीनो ही non-belabel अपराद है, पुलिस पकड़कर जेल में डाल देगी, और ज सजा उतनी ही ज़्यादा आपकी बढ़ा दी जाएगी, और फिर आपको ज़्यादा ज़्यादा fine भी देना पड़ेगा, सजा भी पूरी काटनी पड़ेगी, आप appeal में जाओगे, high court में जाओगे, supreme court में जाओगे, की मेरी सजा माफ किर दी जाए, फिर भी सजा माफ नहीं ह कुछ भी आप पूछना चाते हैं, दीएगे नमबर पर वर्टसेप करें, online consultancy लेना चाते हैं, कुछ पूछना चाते हैं, आप call करकर, तो भी आप दीएगे नमबर वर्टसेप कर सकते हैं, हो सकता है, इसमें हम आपकी कोई बदद कर सकें, अच्छा लगाओ आज का हमारे वीडियो हमारी वीडियो को ज़ादे ज़ादे अपने दोस्तों परिजन परिवार तक शेयर करें ताकि वो भी अपने आपको कानूनी जानका बना सके चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूले साथ में लगा बेल आपन जरूर दबा दे तक इसी तरह की लिगल एव झाल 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 झाल